बच्चों, पिछले जो है वीडियो में हम लोगों ने रहीम का साहित्यिक परिचय और कुछ उनके दोहों की व्याख्या की थी। आज हम उनके आगे की दोहों की व्याख्या करते हैं। अगला दोहा जो रहीम का है वो यह है, नांद रीझ तन देत मृग नर धन हेत समेत, ते रहीम पशु से अधिक रीझों कछु न देत। इस दोहे में यह बात स्पष्ट की गई है कि हिरण हिरण जो है प्रसन्न होकर के अपनी जान तक दे सकता है और जान भी दे देता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है, ऐसा कहा जाता है कि हिरण को संगीत बहुत पसंद है, बहुत अच्छा लगता है, इसलिए शिकारी लोग जो है हिरण को पकड़ने के लिए संगीत बजा करके, संगीत की आवाज से उसको मोहित करते हैं और हिरण मोहित होने के बाद आ जाता है और शिकारियों के चंगुल में फंस जाता है। रहीम कह रहे हैं कि हिरण जो है शिकारी के धोखे में भी आ जाता है और संगीत में प्रसन्न होकर के अपनी जान भी दे देता है। वैसे ही कुछ मनुष्य ऐसे होते हैं जो प्रसन्न होने पर अपना धन दूसरे के लिए खर्च कर देते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो प्रसन्न तो होते हैं, दूसरों से खुश तो होते हैं, लेकिन अपने धन को कभी खर्च नहीं करते हैं। ऐसे लोगों को रहीम ने जानवर से भी बदतर माना है, जानवर से भी खराब स्थिति उनकी मानी है। अगला दोहा है, धनि रहीम जल पंक बिनु, धन रहीम जल पंक लघु जिय बिनु पियत पंक को लघु जिय पियत घात, उदद बड़ाई कौन है जगत पियासो जात। रहीम इस दोहे में यह कहना चाहते हैं कि यदि व्यक्ति बड़ा है तो और परोपकारी नहीं है तो उसका धन किसी काम का नहीं है। जिस प्रकार जो है तालाब का जल गंदा होते हुए भी लोग पी करके उससे अपनी प्यास बुझा लेते हैं, लेकिन समुद्र का पानी अधिक होने के बाद भी खारा होता है, लोग उसे पी नहीं सकते, उससे उनकी प्यास नहीं बुझती है। तो ऐसा बड़ा होना किसी काम का नहीं है। सागर का बड़ा होना समुद्र का बड़ा होने से कोई लाभ नहीं है, क्योंकि उसका पानी भले ही अधिक हो लेकिन उसके पीने से किसी की प्यास नहीं बुझ सकती है, जबकि उसकी तुलना में छोटे पोखर का, तालाब का पानी ज्यादा अच्छा होता है, क्योंकि लोग उसे पी करके अपनी प्यास बुझा लेते हैं। उसी प्रकार यदि मनुष्य पैसे से बड़ा है और उसका पैसा किसी दूसरे व्यक्ति के काम में नहीं आता, परोपकार परमार्थ के काम में नहीं आता, तो बड़े व्यक्ति का बड़प्पन क्या काम, किसी काम का नहीं है। उससे वो छोटे लोग अच्छे होते हैं जो आवश्यकता पड़ने पर दूसरों की मदद करते हैं, दूसरों की सहायता करते हैं। ऐसा जो है रहीम कह रहे हैं। यहाँ पर जो है कम पैसा होने वाले भी लोग अच्छे होते हैं, बल्कि कहे क्या होना चाहिए, उनके अंदर परमार्थ या परोपकार की भावना होनी चाहिए। अगला दोहा है, अगला दोहा है, बिगड़ी बात बने नहीं लाख करे किन कोय, रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होय। रहीम दास जी ने इस दोहे के माध्यम से एक सामाजिक बात कही है कि जिस प्रकार फटे हुए दूध को मथने से कभी मक्खन नहीं निकल सकता है, उसी प्रकार यदि समाज में रह करके हमारा किसी से मनमुटाव हो जाता है, किसी से बात बिगड़ जाती है, किसी से रिश्ते बिगड़ जाते हैं तो वहाँ पर जो है दोबारा वो रिश्ते बन नहीं सकते हैं। रहीम ने यह बात कहने की कोशिश की है कि अगर आपसे किसी के प्रेम पूर्वक संबंध है तो उन्हें बिगाड़ने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि यदि एक बार रिश्ता बिगड़ गया तो दोबारा बन नहीं सकता है। जिस प्रकार दूध के फट जाने से कभी भी उसको मथने से मक्खन नहीं निकल सकता है, उसी प्रकार एक व्यक्ति से यदि रिश्ते बन बिगड़ गए, मनमुटाव हो गया तो वैसी पुरानी स्थिति फिर कभी नहीं आ सकती है। इसलिए रहीम कहते हैं कि किसी व्यक्ति से अपने रिश्तों को बिगाड़ना नहीं चाहिए।
स्टार्ट।
रहीम का अगला दोहा है, रहीमन देख बड़े न को लघु न दीजिए डार, जहाँ काम आवे सुई वहाँ करे तलवार। रहीम जो है इस दोहे के माध्यम से यह कहना चाहते हैं कि हमें समाज में हर व्यक्ति का सम्मान करना चाहिए, चाहे वो व्यक्ति छोटा हो, बड़ा हो, पैसे से कितना भी धनवान हो, क्योंकि इस दोहे में रहीम यह बता रहे हैं कि हर व्यक्ति का, हर वस्तु का अपना अलग अलग महत्व होता है। रहीम यहाँ यह कहना चाह रहे हैं कि यदि हमारे पास बड़े लोग हैं, बड़े लोगों का संपर्क हो गया है, उनके साथ हम ज़्यादा घुल मिल गए हैं, तब भी हमें छोटे लोगों का निरादर नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो काम छोटे लोग कर सकते हैं वह बड़े लोग नहीं कर सकते हैं। जिस प्रकार सुई का काम होता है सिलाई करने का, वह तलवार नहीं कर सकती है और तलवार का काम सुई नहीं कर सकती है। उसी प्रकार समाज में छोटे और बड़े मनुष्य जो भी हैं, सबकी अपनी अलग अलग उपयोगिता होती है। हमें किसी का निरादर नहीं करना चाहिए। यदि हमारे पास पैसे वाले या संपन्न लोग हैं, तब भी हमें अपने से छोटे लोगों का सम्मान और आदर बनाए रखना चाहिए। रहीम का अगला दोहा है, रहीमन निज संपत्ति बिना नहीं को विपति सहाय, ज्यो बिन पानी ज्यो जलज को रवि नहीं सके बचाए। रहीम ने इस जो है दोहे के माध्यम से एक सामाजिक यथार्थ की बात कही है कि जब तक व्यक्ति के पास अपनी खुद की संपत्ति नहीं है, अपने खुद की मजबूती नहीं है, तब तक दूसरे लोग उसकी मदद नहीं कर सकते हैं। इसलिए हर व्यक्ति को विपत्ति के समय, मुसीबत के समय के लिए अपने पास कुछ ना कुछ बचा करके रखना चाहिए। रहीम यह अपना उदाहरण देके स्पष्ट करना चाहते हैं कि जिस प्रकार बिना पानी के कमल की रक्षा सूर्य नहीं कर सकता है। उसी प्रकार यदि मनुष्य के पास खुद की संपत्ति नहीं है तो उसकी कोई सहायता करने वाला नहीं होता है। ऐसा माना जाता है, ऐसी बात बिल्कुल सत्य है कि कमल तभी खिलता है जब उसे सूर्य की किरणें दिखाई देती हैं, सूर्योदय हो जाता है तभी कमल खिलता है। लेकिन यदि कमल तभी खिलेगा जब सरोवर में पानी होगा। यदि सरोवर में पानी नहीं है तो कमल कभी भी सूर्य के प्रकाश में खिल नहीं सकता है, बल्कि वो उल्टे क्या होता है, मुरझा जाता है। रहीम स्पष्ट करना चाहते हैं कि जैसे बिना पानी के केवल सूर्य के प्रकाश से कमल विकसित नहीं हो सकता है, उसी प्रकार से समाज में किसी भी मनुष्य के ऊपर यदि कोई समस्या आती है, कोई विपत्ति आती है, तो यदि उसके पास अपना खुद का धन नहीं है, कुछ संचित उसने करके नहीं रखा है, तो अन्य लोग भी उसकी मदद नहीं कर सकते हैं। और समाज का यह बिल्कुल यथार्थ है कि जिस व्यक्ति के पास पैसा होता है, जिसके समाज में प्रतिष्ठा होती है, उसकी सब लोग मदद करते हैं, सब लोग उसकी जो सहायता करते हैं। और जो व्यक्ति गरीब होता है, जिसके पास पैसे की कमी होती है, मुसीबत पड़ने पर लोग उसकी मदद नहीं करते हैं। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुस चून। इस दोहे के माध्यम से जो है रहीम ने अप्रत्यक्ष रूप से बहुत सारी बातें बताई हैं, तीन बातें कही हैं, मोती, मानुस और चून। इन तीन चीजों को जो है हम प्रत्यक्ष देख सकते हैं। रहीम ने यहाँ जो पानी शब्द का प्रयोग किया है, तीनों अर्थों में अलग अलग प्रयोग हुआ है। मनुष्य के लिए पानी का मतलब है इज्जत और सम्मान, मोती के लिए पानी का अर्थ है चमक, और चून के लिए साधारण पानी का अर्थ है। रहीम इस दोहे के माध्यम से कह रहे हैं कि यदि मनुष्य के अंदर सम्मान नहीं है तो उसका जीवन निरर्थक है, व्यर्थ हो जाता है। मोती के पक्ष में ये उन्होंने जो बात कही है कि यदि मोती की चमक उतर गई है, समाज में, गांव में ऐसे भी लोग जो है कहते रहते हैं कि जब मोती खराब हो जाती तो कहते हैं इसका पानी उतर गया है, चमक चली गई है, वो निरर्थक हो जाती है। उसी प्रकार बिना पानी के आटे या चून का कोई महत्व नहीं होता है। रहीम ने जो है बिल्कुल स्पष्ट बात कही है कि अगर पानी, यहाँ पे जो तीनों पानी के अलग अलग अर्थ लिए गए हैं, यदि ये नहीं है तो ना तो मनुष्य का कोई जो है जिंदगी में महत्व है, ना मोती का अस्तित्व है, और ना ही चून या मैदे का प्रयोग किया, किया जा सकता है। दूसरे अर्थों में जो है, रहीम ने एक प्रत्यक्ष बात भी कही है जो आज के जीवन में पूर्णतया सत्य होती है, वो यह है कि पानी को बिना सुरक्षित रखे हमारा जीवन कभी भी संभव नहीं है। इन तीन अर्थों को अगर हम छोड़ भी देते हैं तो यह बात बिल्कुल स्पष्ट है कि मध्यकाल से या प्राचीन काल से भी हमारे यहाँ पानी को सुरक्षित रखने, जल को बचाने की बात कही गई है। इस दोहे में प्रत्यक्षतः मिलता है कि पानी को हमें बचा के रखना है, बिना पानी के मनुष्य का जीवन संभव नहीं है। छात्रों, हम इस जो है पूरे दोहे में देख रहे हैं, रहीम के पूरे जितने भी दोहे लिखे गए हैं, सब सामाजिक बातों से लेकर के लिखे गए हैं। चाहे वो प्रेम की बात हो, चाहे रिश्ते बनाने की बात हो, या परोपकार करने की बात हो, ये सारे जो दोहे इन्होंने लिखे हैं, ये सारे नीति परक दोहे हैं और समाज में कहीं ना कहीं इन दोहों की उपयोगिता है, कहीं ना कहीं इन दोहों में कही बात, गई बातें पूरी तरह से सार्थक और यथार्थ सिद्ध होती हैं। हम अपने सामाजिक जीवन में भी देखते हैं कि जो रहीम के दोहों में बात कही गई है, वह पूरी तरह जो है समाज में हमें प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देती है। चाहे वो प्रेम की बात हो कि प्रेम जो है दूसरे लोगों से हो जाता है, जिनसे है उनसे प्रेम बनाए रखना चाहिए। चाहे सुई या तलवार के उदाहरण से उन्होंने बताया हो कि छोटों का अपमान नहीं करना चाहिए, कि जो व्यक्ति जहां पे जैसा है, जिसका जो महत्व है वह जरूरी होता है, किसी का हमें निरादर नहीं करना चाहिए। कुल मिला के हम ये देखते हैं कि रहीम के जितने भी दोहे हैं सब जो है नीति परक हैं, कोई ना कोई ज्ञान की, सामाजिक ज्ञान की बात हमें बताते हैं। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, और जो है आपको इन सारे पाठों, पाठ के प्रश्नोत्तर कर लेने हैं, शब्दार्थ याद कर लेने हैं और इसे जो है फेयर कॉपी में लिख भी लेना है। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो।